तो आज की इस वीडियो में I will be discussing about e commerce website and purchasing supplements from e commerce website. तो आपने बहुत सारी न्यूज़ ऐसी सुनी होंगी जहाँ पे fake supplements की बात होती है, जहाँ पे बहुत सारे लोग पकड़े जाते हैं fake supplements को सेल और परचेज करते हुए। तो आज की इस वीडियो को सिंप्लीफाई करने के लिए I will be dividing this video in four major parts. सबसे पहले how e commerce website works, second exploring supplement categories on different e commerce website, third some important points and fourth conclusion. तो आप कोई भी चीज़ परचेज़ करने से पहले अगर आप किसी ई कॉमर्स वेबसाइट में कुछ भी खरीद रहे हो, वो चीज़ कोई डुप्लीकेट है या fake है, इस चीज़ को समझने के लिए हमें ई कॉमर्स वेबसाइट का बेसिक सा मॉडल समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले ई कॉमर्स वेबसाइट वर्क कैसे करती है? ई कॉमर्स वेबसाइट एक मीडियम का मीडिएटर का काम करती है एक सेलर और परचेजर के बीच में। अब इसमें एक सेलर कैसे रजिस्टर्ड होता है? एक परचेजर मतलब आम लोग तो बहुत आसानी से रजिस्टर्ड हो सकते हैं, हमें सिर्फ एक फ़ोन नंबर और एक वैलिड चॉइस चाहिए कोई चीज़ खरीदने के लिए। उसके बाद अगर एक सेलर है वो कैसे रजिस्टर्ड होता है ई कॉमर्स वेबसाइट में? ई कॉमर्स वेबसाइट में एज अ सेलर रजिस्टर्ड होने के लिए आपके पास एक सेलर अकाउंट होना चाहिए, जिस अकाउंट के लिए बेसिकली एक जीएसटी नंबर, एक वैलिड अकाउंट नंबर जिसको आप बैंक अकाउंट डिटेल्स बोल सकते हो, और अगर आप स्पेशली फूड एंड supplements की कैटेगरी में डील कर रहे हो तो आपको एक फूड लाइसेंस होना ज़रूरी है। ये दो से तीन बेसिक सी चीज़ें हैं जो आपको एक सेलर अकाउंट में रजिस्टर्ड होने के बाद अपनी पहली सेल करने या प्रोडक्ट लिस्ट करने से पहले ये सारी डिटेल आपको Amazon या Flipkart किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट पर अपनी वेरिफिकेशन के लिए डालनी पड़ेंगी। अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये सारी डिटेल्स भी वो आपको मान सकता है। डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म में एक दो चीज़ें ऊपर नीचे हो सकती हैं। तो ये तो बात थी कि एक सेलर और परचेजर और ई कॉमर्स वेबसाइट का मॉडल कैसे वर्क करता है, जिसमें एक सेलर और एक परचेजर होता है और एक मीडिएटर का काम ई कॉमर्स वेबसाइट करता है जो सेलर को परचेजर तक मिलाने की एक नॉमिनल सी फीस लेता है। तो अब बात आती है supplements के ऊपर। तो अब हम एक्सप्लोर करते हैं एक दो supplement कैटेगरीज को दोनों वेबसाइट के ऊपर। तो जब हम दोनों वेबसाइट को एक्सप्लोर करते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि दोनों वेबसाइट में ऐसे हैं कि प्रोडक्ट काफ़ी हद तक सेम है पर प्राइसिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अब वो प्राइसिंग में दोनों की आपस में भी डिफरेंस है और एक ही वेबसाइट के अंदर दोनों के दो अलग अलग कैटेगरी के प्रोडक्ट की भी आपस में प्राइस की प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अब इसको सिंपली बेसिक से एग्जांपल के साथ हम समझने की कोशिश करते हैं। मान लो Flipkart में अल्टीमेट न्यूट्रिशन है जो एक प्रोटीन का वे प्रोटीन का प्रोडक्ट है, वे प्रोटीन है, और Flipkart के ऊपर जब हम अल्टीमेट न्यूट्रिशन का प्राइस देखते हैं तो दो अल्टीमेट न्यूट्रिशन के प्राइस आपस में डिफरेंट डिफरेंट है, मतलब दोनों के बीच में आपस में डिफरेंस है। और ये ओवर the time काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस बहुत ज़्यादा भी हो जाता है, कभी बहुत क्लोज भी आ जाता है और कभी ये आउट ऑफ स्टॉक, एक प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है और दूसरा नहीं होता है। सेम प्रोडक्ट सेम ब्रांड पर इतना बड़ा डिफरेंस इन दोनों में आ जाता है जब हम Amazon एंड Flipkart दोनों में इंडिविजुअली भी इस चीज़ को कंपेयर करते हैं। अब ऐसा होता क्यों है? अब आप जब दोनों वेबसाइट को एक्सप्लोर करोगे और दोनों में उनके सोल्ड बाय, दोनों वेबसाइट में सोल्ड बाय, अब ई कॉमर्स वेबसाइट क्या होती है, वहाँ पे अपनी डिटेल्स में ये चीज़ मेंशन करती है कि प्रोडक्ट किसके थ्रू सोल्ड किया जा रहा है।
तो जब आप देखोगे तो दोनों प्रोडक्ट मतलब अल्टीमेट न्यूट्रिशन एक ही वेबसाइट पे दो अलग अलग सेलर के थ्रू सेल किया जा रहा है, पर उन दोनों में इतना प्राइस का डिफरेंस है। तो क्या आपको लगता है वो दोनों जेन्युइन है? कंडीशन ये भी हो सकती है कि वो दोनों जेन्युइन भी हो सकते हैं, दोनों fake भी हो सकते हैं और एक fake एक जेन्युइन भी हो सकता है। तो अब हम ये चीज़ पता कैसे लगाएँ कि एक fake है एक जेन्युइन है, या कौन सा सही कौन सा गलत है, या Amazon पे जो प्रोडक्ट है वो सही है या Flipkart में जो प्रोडक्ट है वो सही है। तो इसको समझने से पहले हमें एक बहुत बेसिक सी चीज़ समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप जब Amazon की वेबसाइट पे जाओगे तो वहाँ पे आपको एक बहुत कॉमन सा सेलर देखने को मिलेगा जो क्लाउड टेल प्राइवेट लिमिटेड करके आता है। आप बहुत सारे प्रोडक्ट देखोगे, ये फूड एंड supplement में भी काम करता है, ग्रोसरी में भी काम करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी काम करते हैं। तो आप अलग अलग प्रोडक्ट्स को जब डिटेल में देखने की कोशिश करोगे तो उसमें क्लाउड टेल इंडिया बहुत कॉमनली देखने को आपको मिलेगा। अब ये क्लाउड टेल इंडिया है क्या? मैं स्पेशली यहाँ पे Amazon की बात कर रहा हूँ। Amazon में क्या होता है, क्लाउड टेल इंडिया Amazon का एक पार्टनर है। पार्टनर मतलब क्लाउड टेल इंडिया में Amazon के कुछ परसेंट शेयर्स हैं। बीच में कुछ टाइम पहले एक केस Amazon के ऊपर किया गया था जिसमें कर्नाटका हाई कोर्ट में ये केस हुआ था, जहाँ पे ये बोला गया था कि Amazon जो है क्लाउडटेल इंडिया को और सेलर के ऊपर प्रेफरेंस देती है। मतलब Amazon अपने प्रोडक्ट को अपने सेलर को और सेलर के ऊपर, अगर दो सेलर मान लो अल्टीमेट न्यूट्रिशन दो अलग अलग सेलर बेच रहे हैं जिनमें से एक क्लाउडटेल इंडिया है, तो वो क्या करेगा, क्लाउडटेल इंडिया को दूसरे सेलर के ऊपर लाएगा। जब भी आप अल्टीमेट न्यूट्रिशन डालोगे तो आपको पहला ऑप्शन जो देखने को मिलेगा वो क्लाउडटेल इंडिया सेलर के थ्रू देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ के ऊपर केस किया गया था Amazon के ऊपर कि Amazon ऐसी प्रेफरेंस देता है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी थी जिससे वो प्राइस इतना ड्रॉप कर देता है जो मार्केट में और लोग हैं ऑफलाइन या ऑनलाइन, उनका जो कंपटीशन है वो उनसे नहीं हो पाता है और वो कंपटीशन में काफ़ी आगे निकल जाते हैं। अब इस चीज़ को बहुत सिंपली समझने की हम कोशिश करते हैं। मान लो एक सेलर है, मैं यहाँ पे सेलर हूँ, मैंने Amazon में कुछ प्रोडक्ट लिस्ट किया। यहाँ पे भी एग्जांपल मैं अल्टीमेट न्यूट्रिशन का लेता हूँ। मेरे को अल्टीमेट न्यूट्रिशन पीछे से दो हज़ार रुपये का पड़ा, मतलब मेरे पास उसकी कॉस्ट जो आई वो दो हज़ार रुपये आई। अब मैं Amazon में लिस्ट करना चाहता हूँ, मैंने Amazon में अपना सेलर अकाउंट बनाया जहाँ पे मैंने उस प्रोडक्ट को लिस्ट किया और मैं एक नॉमिनल सा जो कमीशन है थ्री हंड्रेड रुपीज़ अपना मान के मतलब ट्वेंटी थ्री हंड्रेड का उसको लिस्ट करना चाहता हूँ कि मेरे पास जब पैसा है उसको सेल होने के बाद तो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड है। जब मैं ये चीज़ डालता हूँ तो मुझे देखने को मिलता है कि Amazon जो है अपने एंड से 200 300 डिपेंड्स ऑन प्रोडक्ट वेट और कहाँ डिलीवर होने वाला है उस चीज़ के ऊपर वो कुछ एक नॉमिनल से चार्ज लेने वाला है। वो नॉमिनल सा चार्ज कुछ भी हो सकता है, प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करता है। मान लो दो सौ रुपये उसने नॉमिनल सा चार्ज ले लिया तो टोटल मेरे प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है परचेजर पर वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आ गई। मतलब जब आप Amazon का ऐप खोलोगे उसमें आप अल्टीमेट न्यूट्रिशन सेलर मेरे थ्रू वो चीज़ खरीदना चाहोगे तो वो आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की पड़ेगी। अब इसी को कंपेयर कर देते हैं क्लाउडटेल प्राइवेट लिमिटेड से जो Amazon का पार्टनर है। इसमें क्या होता है, इसमें मान लो अगर मैं दस पीस बॉक्स के ले रहा हूँ, मतलब दस प्रोटीन के बॉक्स अपने पास रख रहा हूँ, तो क्लाउडटेल इंडिया बहुत बड़ी ब्रांड है, वो सौ पीस भी रख सकती है उस पर्टिकुलर चीज़ को लेके। अब जब उसने सौ पीस रखे तो उसको जो चीज़ मुझे टू थाउजेंड की पड़ी वो उसको एटीन हंड्रेड की पड़ी। पहला प्लस पॉइंट तो उसके पास ये हो गया कि उसके पास बैकअप है और उसको पता है कि मेरी इतनी सेल इस पर्टिकुलर मीडियम के थ्रू होने वाली है, तो वो बैकअप में अपना हंड्रेड का स्टॉक रखेगा। अब जब वो हंड्रेड का स्टॉक रखता है तो उसको टू थाउजेंड की जगह वो एटीन हंड्रेड का पड़ता है। फिर इसके बाद ये तो खैर अगर कोई भी इंसान कर रहा है, अगर वो इन्वेस्टमेंट जितना ज़्यादा करेगा तो उसको उतना ज़्यादा डिस्काउंट मिलना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ तक तो बात ठीक थी। अब जो दूसरी बात आती है वो ये आती है कि जो Amazon मेरे से as a commission two hundred rupees ले रहा है, वो जब बात आती है क्लाउडटेल इंडिया की तो वहाँ पे वो कमीशन क्या करता है, कम कर देता है। मेरे से जिस चीज़ पे वो कमीशन टू हंड्रेड रुपीज़ ले रहा है उस पर वो one fifty two hundred rupees ले सकता है और इवन लेसर देन this, इससे भी कम वो चार्ज कर सकता है। तो जब वो इससे कम चार्ज करेगा तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो आफ्टर ऑल प्रोडक्ट की जो कॉस्ट होती है वो उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। वो डिफरेंस ये आ जाता है कि जो चीज़ मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की बेच रहा हूँ वो क्लाउडटेल प्राइवेट लिमिटेड जो सेलर है वो कम से कम ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री हंड्रेड की बेचेगा। अब दो कंडीशन में उसका प्रोडक्ट मेरे से ऊपर आएगा। एक तो सबसे पहला ये कि Amazon उसको प्रमोट करेगा दूसरे सेलर से ऊपर, जो Amazon के ऊपर केस भी हुआ था उसमें पर्टिकुलरली ये चीज़ मेंशन की गई थी। और दूसरी चीज़ प्राइस रेंज में वो मेरे से कम है, अगर वो मेरे से नीचे भी है और उसका प्राइस कम है तो जो परचेजर है वो पर्टिकुलरली उस प्रोडक्ट को टारगेट करके वो चीज़ खरीदने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे बात तो आ गई कि एज अ परचेजर कैसे इन्फ्लुएंस होता है इस चीज़ के ऊपर। अब ये चीज़ fake है या नहीं है, ये चीज़ हम कैसे क्लासीफाई करें। अब यहाँ पे क्या होता है, क्लाउडटेल जो लिमिटेड कंपनी है वो क्या करती है, बहुत बल्क में ऑर्डर ले लेती है। अगर आपको इंटरनेशनल प्रोटीन या इंटरनेशनल supplements के बारे में थोड़ा सा भी नॉलेज हो तो एक बहुत कॉमन सी चीज़ होती है प्रोडक्ट्स में, वो होता है इंपोर्टर टैग। कोई भी चीज़, कोई इंटरनेशनल ब्रांड, मतलब मान लो अगर कोई supplement यूएस से इंडिया के अंदर आ रहा है तो उसको क्या करना पड़ता है, इंडिया के अंदर सेल होने से पहले उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को एक इंपोर्टर टैग लगाना पड़ता है कि इंपोर्ट किया किसने है। तो इंपोर्टर के केस में क्या होता है, एक इंपोर्टर का कुछ टाइम पीरियड होता है या एक बॉन्ड बोल सकते हो आप, एक एग्रीमेंट होता है किसी पर्टिकुलर ब्रांड के साथ कि हम आपका प्रोडक्ट एक साल तक इंपोर्ट करेंगे। अब जब एक साल तक वो इंपोर्ट करता है तो उसके बीच में जो सेलर परचेज होती है सारे उस पर्टिकुलर इंपोर्टर के थ्रू होती है। अब ऐसे में क्या होता है, बहुत सारे लोग बहुत, मान लो किसी ने सौ पीस पर्टिकुलर एक ब्रांड के रख लिए, उसमें से उसने देखा कि पूरे साल भर में उसके सिर्फ बीस पीस बिके, जो बचे हुए अस्सी पीस हैं वो क्या होता है उसमें डिफ्रेंशिएट आ जाता है, वो या तो पुराना स्टॉक हो जाता है या उसका इंपोर्टर चेंज हो जाता है, मतलब अगले साल किसी और इंपोर्टर को वो पर्टिकुलर चीज़ मिलेगी तो वहाँ पे प्राइस का डिफरेंस आ जाता है। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे लोग क्या करते हैं, होल्ड पे सामान रख के इस चीज़ के प्राइस के साथ, प्राइस के साथ मतलब नए इंपोर्टर के साथ, पुराने इंपोर्टर के साथ ये मैनिपुलेट करना बहुत ज़्यादा शुरू कर लेते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया है कि कोई भी एक सेलर है उसको मतलब बहुत ज़्यादा एग्रीमेंट या बहुत सारी डिटेल या रिव्यू ये सब चीज़ें नहीं होती है कोई भी प्रोडक्ट लिस्ट कराने से पहले।
अब बात आ जाती है कि जैसे कुछ ऐसे ब्रांड्स भी हैं जो अपना सेलर खुद ही हैं, जैसे कि आप एग्जांपल ले सकते हो मसल ब्लेज का। आप अमेज़न पे चेक करोगे तो जो मसल ब्लेज का सेलर है वो मसल ब्लेज खुद ही है। तो इसका मतलब मसल ब्लेज का प्रोडक्ट जो आप तक आ रहा है वो मसल ब्लेज के थ्रू ही आ रहा है। बहुत सारे केसेस में ऐसा है, जैसे मान लो इंडियन जो प्रोडक्ट है जैसे बिग मसल है, वो अपना सेलर किसी और को बनाने के लिए, ऐसा कि इसमें एक और चीज़ ये होती है, आप किसी और पर्टिकुलर ब्रांड का, मतलब आपकी कोई ब्रांड नहीं है, आप किसी और का product as a third party बेच रहे हो, तो वहाँ पे आपको एक दो चीज़ों की और ज़रूरत पड़ती है। एक होता है आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन शिप होनी चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब एक सर्टिफिकेट होना चाहिए कि आप ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर हो इस पर्टिकुलर चीज़ के। वो मिलना भी बहुत हार्ड नहीं है, अगर आप कुछ टाइम से ये काम कर रहे हो तो आपको वो चीज़ बहुत आसानी से मिल सकती है। अब बात आती है कि मैं कोई प्रोडक्ट लिस्ट कर रहा हूँ एज अ सेलर Amazon पे, तो वहाँ पे मैं कैसे मैनिपुलेट कर सकता हूँ किसी एक कस्टमर के साथ। मैनिपुलेट जब मैंने रजिस्टर्ड किया, उन्होंने मेरे से प्रोडक्ट की डिटेल मांगी, तो वो ऐसा नहीं होता कि हर प्रोडक्ट की डिटेल मुझे डालनी है। मेरे पास सौ बॉक्स हैं तो सौ के सौ की मुझे वेरिफिकेशन डालनी है। अगर मैं वेरिफिकेशन डाल, पहले तो वेरिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती नहीं, अगर मैं डाल भी रहा हूँ तो मैं पर्टिकुलरली एक बॉक्स के डाल के अपने आप को वेरीफाई कर सकता हूँ कि I am authorise distributor of this particular product. तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे आदमी जब डालने की बारी आती है तो वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट डाल देता है, पर जब सेल करने की बारी आती है या कस्टमर तक पहुँचाने की बारी आती है तो वो इन सारी चीज़ों में क्या करता है, दूसरा प्रोडक्ट भेज देता है, या वहाँ पे क्या करता है, रिटर्न का ऑप्शन कैंसिल कर देता है। बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे भी हैं जहाँ पे रिटर्न का ऑप्शन बंद रहता है। तो बेसिकली बोलने का मतलब ये है, इतना मैनिपुलेशन या इतना fake आने के चांसेस यहाँ पे इसलिए होते हैं क्योंकि यहाँ पे जो सेलर होता है वो ऑथराइज्ड ना होने के चांसेस ज़्यादा हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ जितने यहाँ पे सेलर हैं सारे के सारे आ, fake बेच रहे हैं, पर चांसेस कैसे मैनिपुलेट हो सकती हैं सारी चीज़ें, उसका एक बहुत बेसिक सी चीज़ ये है कि कोई भी सेलर बन सकता है। ये ओपन प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आके कोई भी बेच सकता है किसी भी प्रोडक्ट को, बस थोड़ी बहुत वेरिफिकेशन की ज़रूरत है और अगर आप थोड़ा सा मतलब एक्टिव हो तो आप वो सारी वेरिफिकेशन बहुत आसानी से कर सकते हो। तो ये था कि एक सेलर कैसे मैनिपुलेट कर सकता है इस पर्टिकुलर फील्ड को। तो अब अगली चीज़ के ऊपर आते हैं जिसमें मैंने बोला था कि आपको कुछ पॉइंट्स हैं जो Amazon या Flipkart या किसी ई कॉमर्स वेबसाइट में कुछ चीज़ खरीदने से पहले, स्पेशली supplement खरीदने से पहले वो चीज़ें देखनी पड़ेंगी। कुछ इसके प्लस पॉइंट भी है, कुछ इसके माइनस पॉइंट भी है। सबसे पहला तो आपको सेलर देखना पड़ेगा कि सेलर कौन है, कौन सेल कर रहा है, क्या उसकी क्या ऑथेंटिसिटी है। आप पर्टिकुलरली उस पर्टिकुलर चीज़ को क्लिक करके भी चेक कर सकते हो कि ये सेलर कितने टाइम से इस प्लेटफॉर्म में और ये और कौन-कौन सी चीज़ें बेच रहा है। पहली चीज़ तो आप ये कर सकते हो। दूसरा इसका एक प्लस पॉइंट ये होता है कि Amazon में बहुत सारे, Amazon या Flipkart में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनको आप टेन डे रिप्लेसमेंट में डाल सकते हो। टेन डे रिप्लेसमेंट मतलब एज अ सेलर ये मैं बोल सकता हूँ, अगर आपको अपने प्रोडक्ट में पूरी, पूरा विश्वास बोल सकते हो या आप, आपको यकीन है कि आपका प्रोडक्ट अच्छा है तो आप बहुत ओपनली इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकते हो कि हमारा प्रोडक्ट सेलर दस दिन तक लेने के बाद में हमें वापस कर सकता है। कई बार इसमें क्या करता है, जो परचेज़र है वो इस चीज़ के साथ मतलब इस चीज़ को बहुत नेगेटिव तरीके से यूज़ करता है, कोई चीज़ खोल के वापस भेज देता है। काफ़ी सारी ऐसी कंप्लेंट्स मैंने सुनी है, मैंने देखा भी है ऐसी सारी चीज़ों को कि लोग लेते हैं उसके बाद उसको वापस भेज देते हैं क्योंकि वहाँ पर टेन डे रिप्लेसमेंट पॉलिसी होती है। पहली चीज़ तो यह है कि अगर आपको चीज़ पसंद नहीं आ रही, आपका वेरीफाई नहीं हो रहा, तो आप वापस भेज सकते हो। ये option in e commerce website में काफ़ी हद तक बहुत सारे प्रोडक्ट्स में है।
दूसरी चीज़ क्या होती है, दूसरी चीज़ ये है कि इनके प्राइस जो है कुछ कुछ चीज़ों को, जैसे आप बिग मसल के काफ़ी प्रोडक्ट कंपेयर करोगे, मसल ब्लेस के करोगे, उनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उनमें इनके प्राइस जो हैं वो अप होते हैं as compare to Amazon. Amazon में जो इनके प्राइस हैं वो काफ़ी डाउन होते हैं इनकी खुद की वेबसाइट से भी। दूसरा प्लस पॉइंट ये है। तीसरा प्लस पॉइंट ये है कि अमेज़ॉन या Flipkart ये अपनी फास्ट डिलीवरी के लिए, स्पेशली अमेज़ॉन अपनी फास्ट डिलीवरी के लिए बहुत जाना जाता है। तो अमेज़ॉन से अगर आप कुछ चीज़ ऑर्डर कर रहे हो तो ये ऐसा हो सकता है कि आप कहीं भी हो, जहाँ आपके पास आसपास सप्लीमेंट स्टोर नहीं है, तो वहाँ पर आप तक वो सामान बहुत आसानी से पहुँच जाएगा। अब इसके नेगेटिव पॉइंट क्या है? खैर मैं नेगेटिव ही गिना रहा हूँ शुरू से, पर इसका जो एक सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट ये है कि आप इंडियन ब्रांड में तो प्राइस कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, पर जब बात आती है इंटरनेशनल ब्रांड में तो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है, आप ऑल अबाउट फिटनेस को ही ले लो, बहुत सारी वेबसाइट ऐसी हैं जो क्या कर रही हैं, अपने जो प्रोडक्ट हैं, जो इंटरनेशनल प्रोडक्ट हैं, उनको उतना महंगा नहीं बेच रही हैं जितना Amazon एंड Flipkart बेच रहा है। क्योंकि यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि वो क्या करते हैं, बीच में एज अ मीडिएटर कमीशन लेते हैं जो कई बार बहुत ज़्यादा होता है प्रोडक्ट के हिसाब से। दूसरी चीज़ तो है। तीसरी चीज़, जैसे हम सोचते हैं अमेज़ॉन में अगर आपके पास आसपास स्टोर नहीं है, आपको बहुत दूर जाना पड़ेगा, तो उस केस में आप अमेज़ॉन से प्रेफर कर सकते हो या Flipkart से प्रेफर कर सकते हो कोई चीज़ मंगाना। पर जब आपको पता है कि आपके आसपास ही एक supplement स्टोर है जिसको जाके आप सामने सामने वेरीफाई कर सकते हो चीज़ें, अगर आपकी चीज़ वेरीफाई नहीं है तो अगली बार जाके आप उसको दोबारा बोल सकते हो। तो ऐसे सिनेरियो में आपको क्या करना चाहिए, आपको ऑफलाइन प्रेफर करना चाहिए एज़ कंपेयर टू ऑनलाइन, क्योंकि जो ऑफलाइन वाला इंसान है ज़रूरी नहीं वो fake दे रहा है, क्योंकि आप उसको वहाँ पर क्या करते हो, आप सेलर को पर्सनली जानते हो। पर जब ऑनलाइन की बारी आती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, आपको पता नहीं है कि सेलर कौन है, काफ़ी लोग तो इस चीज़ पे ध्यान भी नहीं देते हैं कि सेलर है कौन, हमारे प्रोडक्ट आ तो आ कहाँ से रहा है। तो ये चीज़ थी। तो अब कुछ कॉमन सी चीज़ें हैं, कॉमन से क्वेश्चन है जो मेरे को बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं। सबसे पहला ये है कि क्या अमेज़ॉन और Flipkart या ई कॉमर्स वेबसाइट से fake supplement आ सकता है? तो इसका आंसर अगर मेरे से आ सकता है पूछेगा तो मैं बोलूँगा डेफिनेटली येस आ सकता है, क्योंकि ऐसे लूप होल्स हैं जिनके थ्रू ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट आप तक fake पहुँच सकता है। दूसरा क्वेश्चन लोगों का ये होता है कि मतलब अगर हम अमेज़ॉन और Flipkart से मंगा रहे हैं कोई चीज़ तो उसका जो प्राइस है वो कई बार क्या होता है कि एकदम से बहुत ज़्यादा गिर जाता है, एकदम से बहुत ज़्यादा गिर जाता है। मैंने अभी अल्टीमेट न्यूट्रिशन को मैं काफ़ी टाइम से मॉनिटर कर रहा था Flipkart में अभी रिसेंटली, तो अल्टीमेट न्यूट्रिशन का प्राइस एक टाइम पर थर्टी वन हंड्रेड तक भी चले गया था। थर्टी वन हंड्रेड मतलब, और जो उसी वेबसाइट में पर्टिकुलरली प्रोडक्ट वही प्रोडक्ट लिस्ट है वो thirty eight hundred four thousand तक है, पर एक एक ऐसा था जिसका सबसे ज़्यादा हाई रेटिंग थी पर वो थर्टी वन हंड्रेड का था। ऐसा क्यों? तो लोग बोलते हैं क्या यहाँ पे fake होने के चांसेस हैं? तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के बीच में बताया था कि इंपोर्टर का बहुत बड़ा रोल होता है जब आप एक इंटरनेशनल ब्रांड को कंज्यूम कर रहे हो, तो हो सकता है कि जो उस पर्टिकुलर इंसान के पास या सेलर के पास प्रोटीन रहा होगा वो पुराने इंपोर्टर का रहा होगा या क्लोज टू एक्सपायरी रहा होगा, जिसकी वजह से उसने क्या करा, बहुत प्राइस डाउन कर दिया। तो इस केस में क्या हो सकता है, इस केस में आपको प्राइस डाउन देखने को बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं या कहीं अप है तो ऐसा हो सकता है कि वो न्यू स्टॉक है, वो नए इंपोर्टर के साथ है, तो उसका प्राइस अप देखने को आपको मिल सकता है। तो इस वीडियो के लास्ट पार्ट में आ जाते हैं। लास्ट पार्ट था कंक्लूजन। तो अब कंक्लूजन क्या निकलता है इस पूरी वीडियो से, या मैं आपको कैसे कंक्लूड करूँ इस पूरी वीडियो को कुछ सेंटेंस में।
तो सब सबसे पहले बेसिक चीज़ ये है कि अगर मैं देखूँ, अगर मैं एज अ परचेज़र मतलब एज अ कस्टमर वहाँ पे जाऊँ, अमेज़ॉन का प्लेटफॉर्म खोलूँ, तो मुझे बोला जाए आपको supplement लेना है तो आप लोगे या नहीं लोगे। मैं वहाँ पे दो तीन चीज़ें ध्यान रखूँगा। एक कि मेरे जो आसपास supplement स्टोर है वो कितनी दूर है। दूसरा, मेरे को जिस supplement की ज़रूरत है वो है कौन सा। अगर वो इंडियन प्रोडक्ट है तो मैं एक बार के लिए ऑनलाइन किसी प्लेटफॉर्म से ख़रीद सकता हूँ। पर जब बात आती है इंपोर्टर और इंटरनेशनल प्रोडक्ट की, जहाँ पर मुझे चार या पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना है, वो भी एक इंपोर्टेड ब्रांड में, जहाँ पर मेरे को बहुत सारे ऑप्शन एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर दिख रहे हैं, जहाँ पर मैं ट्रस्ट नहीं कर पा रहा हूँ कि कौन सा सही कौन सा गलत है। उस वाले केस में मैं क्या करूँगा, मैं किसी स्पेशली Flipkart और अमेज़न को छोड़ के किसी ऐसी ऑथेंटिक वेबसाइट पे जाऊँगा जिनका काम सिर्फ supplement बेचना है, या मैं अपने आसपास किसी रिटेलर या होलसेलर के पास जाऊँगा जो मेरे को इस चीज़ की गारंटी दे सकता है, या गलत आने पर मैं उसके पास दोबारा जा सकता हूँ, तो वो चीज़ देख सकता हूँ। और तीसरी चीज़, अगर मेरे को बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है तो मैं ऐसा कोई देखना चाहूँगा जिसमें टेन डे रिप्लेसमेंट रिप्लेसमेंट तो एटलीस्ट हो कि मेरे पर प्रोडक्ट पहुँचे और मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ तो मैं उस चीज़ को वापस भेज सकूँ। तो ये था कंक्लूजन कि आपको लेना, अब ये तो पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये पर्टिकुलर चीज़ लेनी है नहीं लेनी है, पर मेरा कंक्लूजन ये है कि आपको देखना पड़ेगा कि आपको कौन से प्रोडक्ट की ज़रूरत है, आप कौन से एरिया में रहते हो, आपके आसपास का क्या सिनेरियो है, तो उन सब के बेसिस पर आपको ये चीज़ जज करनी चाहिए कि आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। वरना बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जैसे मैंने आपको बताया क्लाउड टेल इंडिया क्या करता है, बहुत सारे मार्केट को काटने की कोशिश करता है। वो क्या करता है, अपने पास बहुत ज़्यादा स्टॉक रख के प्राइस बहुत डाउन कर देता है, अमेज़न उसको फेवर करता है। तो ऐसे में क्या होता है, जो नॉर्मल सेलर है आपके आसपास के जो जो लोग हैं ये इससे काफ़ी सफ़र करते हैं। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप मतलब एक डिसीजन बोल सकते हो, जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, आप एक डिसीजन पे आ पाए होंगे या आपको समझ आ पाया होगा कि ई कॉमर्स का जो वेबसाइट का पूरा एल्गोरिथम है चलता कैसे है और आपको इस चीज़ से लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। अगली बार आप कभी लोगे तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप ये सारे पॉइंट देख के एक डिसीजन लोगे कि आपको पर्टिकुलर प्रोडक्ट लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। So thanks for watching this video, मिलते हैं अगली वीडियो।